राजस्थान फ्री स्कूटी योजना के अंतर्गत Kali Bai Bhil मेधावी छात्रा स्कूटी योजना और देवनारायण छात्रा स्कूटी योजना के फॉर्म अभी भी भरे जा रहे हैं, लेकिन फॉर्म भरने के बाद एक दिक्कत है जो आपके सामने आ रही है, कॉमन प्रॉब्लम है वो आ रही है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं यार, स्वागत है आपका Rajasthan Scholarship में। स्कूटी योजना में फॉर्म अप्लाई करने के बाद दोस्तों एक नई समस्या आ रही है, वो समस्या क्या है और साथ ही जिन छात्राओं ने अभी तक अपना फॉर्म नहीं भरा है उनको है जो क्या करना है और क्या इसकी लास्ट डेट है वो आगे बढ़ सकती है या नहीं बढ़ेगी, और अगर आपने एक गलती कर दी तो आपको स्कूटी है वो नहीं मिलने वाली है। तो इन सब के बारे में कंप्लीट डिटेल में बात करने वाला हूँ। तो जो छात्राएं वास्तव में स्कूटी और प्रोत्साहन राशि प्राप्त करना चाहती है वे सभी इस वीडियो को लास्ट तक पूरा देखें और वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ताकि इसकी जो लेटेस्ट अपडेट है वो आपको हमेशा मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप सबको पता है कि तीन जनवरी दो हज़ार बाईस से इसके फॉर्म भरने स्टार्ट हैं और इसकी जो लास्ट डेट है वो रखी गई है पंद्रह फरवरी दो हज़ार बाईस। और दोस्तों इस बीच में आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और इसमें से काफ़ी स्टूडेंट ने अपना जो फॉर्म है वो अप्लाई कर दिया है फ्री स्कूटी के लिए, लेकिन फॉर्म भरने के बाद काफ़ी सारे स्टूडेंट के सामने एक समस्या आ रही है कि हम आखिर अपने फॉर्म की जो स्थिति है वो कैसे देख सकते हैं, यानी फॉर्म का जो स्टेटस है वो कैसे चेक कर सकते हैं कि फॉर्म approved हुआ है या फॉर्म में कोई भी ऑब्जेक्शन आ गया है या कब तक है जो approved हो जाएगा। कहने का मतलब आपने जो फॉर्म भरा है उसका स्टेटस है जो कैसे चेक कर सकते हैं, तो इसके लिए मैंने चैनल पर ऑलरेडी वीडियो बना रखा है और उस वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दिया हुआ है, उसको आप ज़रूर देखें। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं कि आपको क्या गलती है वो नहीं करनी है जिससे कि आपका फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाए। लेकिन पहले जिन छात्राओं ने अभी तक अपना फॉर्म नहीं भरा है वे सभी छात्राएं हैं जो पंद्रह फरवरी से पहले पहले अपना फॉर्म अप्लाई कर दें, क्योंकि लास्ट डेट के दिनों में दोस्तों सर्वर है वो एरर की प्रॉब्लम ज़्यादा रहती है, इस वजह से वो डेट चली ना जाए, तो आप लास्ट डेट का इंतजार किए बिना अपना फॉर्म है वो आज ही अप्लाई कर दें। फॉर्म अप्लाई करने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, फॉर्म कैसे भरना है, इसके लिए मैंने चैनल पर परफेक्ट वीडियो बना रखा है, इसके लिए चैनल पर वीडियो उपलब्ध है। तो अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो का लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जाकर आप देख लीजिए, काफ़ी हेल्प मिलेगी। इसके साथ राजस्थान फ्री स्कूटी योजना को लेकर आपको किसी भी प्रकार की समस्या आ रही है या आपका कोई भी सवाल है तो चैनल पर स्कूटी योजना की दोस्तों मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, वो मौजूद है और उसमें स्कूटी योजना से संबंधित सभी प्रकार के वीडियो उपलब्ध है, उनको आप देख सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि वो कौन सी गलती है जो आपको नहीं करनी है। यहाँ पर अगर आपने पहले कोई भी स्कूटी प्राप्त कर रखी है, चाहे वो किसी भी कक्षा में हो या फिर इसकी एलिजिबिलिटी है वो आप पूरा नहीं कर रहे हैं, तो इन दोनों कंडीशन में आप अपना जो स्कूटी का फॉर्म है वो अप्लाई करते ही दोस्तों आपका फॉर्म है वो सीधे सीधे रिजेक्ट हो जाएगा।
तो आपको ये गलती बिल्कुल नहीं करनी है। अगर आपने पहले मान लो कोई भी स्कूटी प्राप्त कर रखी है या प्रोत्साहन राशि का लाभ लिया हुआ है तो आप इसके रिगार्डिंग एक बार ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ज़रूर पढ़ें और या फिर अपने टोल फ्री नंबर पर है जो कॉल करके इसके बारे में ज़रूर इंक्वायरी करें, क्योंकि आपका फॉर्म है जो बाद में रिजेक्ट भी हो सकता है और आप इसके भरोसे बैठे रहें कि हमारा फॉर्म अप्लाई हो जाएगा और हमें स्कूटी मिल जाएगी। तो बिल्कुल ऐसा ना करें, आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन को एक बार है जो ज़रूर पढ़ें, उसके बाद ही अपना फॉर्म अप्लाई करें। इसके अलावा आपको स्कूटी को लेकर कोई भी समस्या है, कोई भी सवाल है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर जाकर फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक है वो चैनल के अबाउट में दिया हुआ है, वहाँ जाकर इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो करके आप लोग डीएम कर सकते हैं। तो ये थी आज की महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.